Welcome to StudyIQ, I am Amit Varidhi Kilor. आज का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है कि सरसों के तेल और जो नींबू, उनके प्राइसेस लास्ट मंथ में बहुत तेजी से बढ़ क्यों गए हैं, एंड इसके अंदर व्हाट्सएप और बाबा रामदेव का कंट्रीब्यूशन क्या है। Will start this topic, but उससे पहले एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझना ज्यादा जरूरी है क्योंकि वो उसी चीज से एसोसिएटेड है। immunity. पिछले पूरे साल के अंदर ये वर्ड बहुत ही ज्यादा यूज किया गया है न्यूज़पेपर्स में, टीवीज में और जनरल डिस्कशन में भी, और बहुत ही ज्यादा मिसअंडरस्टूड भी है। अंडरस्टैंड करते हैं immunity होता क्या है। अब आयरनी की बात यह है कि हम सबने immunity के बारे में छठी से दसवीं क्लास के बीच में जरूर पढ़ा है। immunity एज अ कॉन्सेप्ट हमारी बायोलॉजी की किताबों में अच्छी तरीके से समझाया जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी, उस टॉपिक को, कॉन्सेप्ट को समझने के बावजूद भी, जब उसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन आती है तो हम किसी न किसी वजह से मिस इंफॉर्मेशन में फंस जाते हैं। immunity हमारी बॉडी की वो शक्ति होती है, जब भी बॉडी के अंदर कोई एक्सटर्नल सब्सटेंस, कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस या कोई पैथोजन एंटर करता है तो हमारी बॉडी शरीर को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करती है थ्रू द immunity. उस सिस्टम को immunity सिस्टम कहा जाता है। immunity सिस्टम दो प्रकार का होता है। सबसे पहले इन्नेट, या फिर इसको नेटिव immunity भी कहा जाता है। ये वो immunity होती है जो कि किसी भी बच्चे के अंदर पैदा होते ही होती है, एक जनरल फॉर्म ऑफ immunity, यानी कि जो जेनेटिकली ट्रांसफर होती है। जब भी पैदा होते हैं तो बॉडी के अंदर इस प्रकार का कोई रिस्पॉन्स होता है कि कोई भी फॉरेन सब्सटेंस अगर एंटर करेगा तो बॉडी एक पर्टिकुलर टाइप का रिएक्शन देगी उसकी तरफ, उसको कहा जाता है इन्नेट या नेटिव, नेटिव immunity. एक दूसरे प्रकार की immunity होती है जिसको कहा जाता है एक्वायर्ड immunity. एक्वायर्ड immunity आप अगर जानेंगे, याद करेंगे तो दो प्रकार से अटेन हो सकती है। सबसे पहले इंफेक्शन के द्वारा और या फिर इम्यूनाइजेशन के द्वारा, वैक्सीनेशन के द्वारा। दो प्रकार से, एक आर्टिफिशियल तरीका है और एक नेचुरल तरीका है। इंफेक्शन का मतलब कि अगर बॉडी के अंदर कोई वायरस, बैक्टीरिया, किसी भी प्रकार का एक हार्मफुल पैथोजन बॉडी के अंदर एंटर करता है तो बॉडी का जो डीएनए है या बॉडी के जो व्हाइट ब्लड सेल्स हैं वो कुछ ऐसी एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करते हैं जो कि उस एक्सटर्नल पैथोजन को न्यूट्रलाइज कर देती है या बॉडी में डिस्ट्रॉय कर देती है, इससे पहले कि वो बीमारी फैलाए या इससे पहले कि किसी प्रकार के टॉक्सिक सब्सटेंसेस को बॉडी के अंदर प्रोड्यूस करे। अब ये यूजुअली इंफेक्शन के द्वारा ही होता है। जैसे कि आपको अगर बचपन में कोई, अ, बीमारी हुई हो या फिर कोई अलग टाइप का हार्मफुल पैथोजन गया हो तो बॉडी फिर प्रिपेयर हो जाती है उसके अंदर एंटीबॉडीज बनाकर। एंटीबॉडीज बनाना भी दो प्रकार का होता है। कुछ एंटीबॉडीज लाइफ टाइम के लिए रहती हैं शरीर में एक बार बनने के बाद, और कुछ थोड़े लिमिटेड टाइम तक के लिए भी रहती है। जैसे जो फ्लू होता है, जो कॉमन कोल्ड होता है, उसकी जो एंटीबॉडीज है एक साल तक रहती है। तो एक बार आपको कॉमन कोल्ड हुआ है तो हो सकता है वो दूसरे दो तीन साल के बाद दोबारा से हो सकता है। और कुछ बीमारियां ऐसी हैं कि एक बार अगर एंटीबॉडी बन गई बॉडी के अंदर, जैसे कि पोलियो, अगर आपको पोलियो की वैक्सीनेशन लग गई तो उसके बाद पोलियो का वायरस आपको कभी भी हार्मफुल नहीं करता, उसकी जो एंटीबॉडीज है हमारी बॉडी के अंदर हमेशा रहती है।
इसके अलावा कोई और नोन तरीका नहीं है immunity बढ़ाने का। पहला जेनेटिक और इनेट, इसमें कोई कुछ किसी भी प्रकार की इंटरवेंशन नहीं कर सकता। ये जेनेटिक है, ये बॉडी है, इसके अंदर से ये पहले से ही डीएनए के अंदर बनकर आता है, डिकोड रिकॉर्ड होकर आता है। और दूसरा एक इंफेक्शन के द्वारा ये नुकसानदेह हो सकता है। क्यों? क्योंकि बॉडी का immune रिस्पॉन्स हमेशा इतना तेज नहीं हो सकता, क्योंकि बीमारियां होती हैं। इंफेक्शन होने के बाद वायरस बैक्टीरिया घुस जाए तो जो कोरोना पेशेंट्स हैं अगर वो सर्वाइव कर जाते हैं तो उनके अंदर एंटीबॉडीज होती हैं, but then there are certain people जिनकी बेसिकली कोरोना से मृत्यु भी हो जाती है। और वैक्सीनेशन के द्वारा जो कि साइंस ने ये प्रक्रिया ढूंढी कि अगर बॉडी के अंदर किसी प्रकार से वो एंटीबॉडी जो रिस्पॉन्स है जो इंफेक्शन के द्वारा होता है उसको सेफली प्रोड्यूस कर दिया जाए, यानी इंफेक्शन बॉडी में नहीं हो रहा है परंतु एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करा दी जाए, उस चीज को वैक्सीनेशन या इम्यूनाइजेशन कहा जाता है। इसके अलावा कोई और तरीका होता नहीं है वैक्सीनेशन प्रूव करने का। अब एक इंटरेस्टिंग बात आप यहां पर नोटिस कीजिए, आप समझेंगे कि टॉपिक जा कहां पर है। हम पिछले पूरे साल से देख रहे हैं या फिर हम काफी और पुराने समय से भी देख रहे हैं कि मार्केट में बड़ी सारी सी चीजें आती हैं इम्यूनाइजेशन बढ़ाने के लिए, आपकी बॉडी के immunity सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, and all of them are good things. Good as in कि भाई हेल्दी चीजें, आंवला खाइए, नींबू खाइए, सरसों का तेल यूज कीजिए, च्यवनप्राश खाइए, इस प्रकार की जो चीजें हैं, टमाटर खाइए, ग्रीन लीव्स खाइए। अब एक इंटरेस्टिंग बात यह है, क्योंकि because they all are good, उनको कनेक्ट कर दिया जाता है immunity से, which is also good. But if you will think really hard about it, immunity सिर्फ और सिर्फ हमेशा बैड चीज से बढ़िया होती है। यानी कि आप एक एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, आप अगर दो लोगों को कंपेयर करेंगे, एक तो जो दिल्ली के अंदर रहता हो और जो रेगुलरली स्ट्रीट फूड खाता हो, गोलगप्पे खाता है, टिक्की ये जो समोसे खाता है, जो भी स्ट्रीट फूड की तरह अवेलेबल है वो खाता है, एंड then हम कंपेयर करते हैं एक यूरोपियन को जो कि इस प्रकार का भोजन नहीं करता है, परंतु वो एक दिन दिल्ली आता है और वो इस प्रकार से कुछ खाना खा लेता है। इन दोनों में से कौन बीमार होगा आप ये बताइए। ऑटोमेटिकली जिन लोगों ने कभी भी नहीं खाया है, राइट, जो यूरोप से आए हैं, उन्होंने बेसिकली इन मसाले वाली चीजों को नहीं खाया होता है या तेल वाली चीजों को नहीं खाया होता, वो जिस दिन खाते बीमार पड़ जाते हैं। ऐसा होता क्यों है? दिस हैपन्स बिकॉज जो लोग स्ट्रीट फूड रेगुलरली खाते हैं उनकी बॉडी के अंदर एक प्रकार की immunity डेवलप हो जाती है उन जनरल थोड़े से हार्मलेस पैथोजेंस को, जो बेसिकली जिन्होंने कभी भी नहीं खाया हो, जैसे ही उनकी बॉडी में पहले दिन घुसता है तो उनके immune system पर मेजर अटैक कर देता है और उनकी तबीयत खराब हो जाती है। यानी कि immune system एक्चुअली में स्ट्रांग हो रहा होता है उन हार्मफुल चीजों से जिनसे उसको बचना होता है। इट इज समथिंग लाइक कि बेसिकली आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे अपने मेन exam से पहले उतना ही ज्यादा परफॉर्म करोगे, राइट। अब immunity अगर लॉजिकली देखा जाए तो हमेशा बढ़ रही है खराब चीज से, जो रॉन्ग थिंग, इंफेक्शंस। वैक्सीनेशन में भी आपको पता है कि वैक्सीनेशन में भी जो वायरस या बैक्टीरिया होता है उसकी इनएक्टिवेटेड फॉर्म ही बेसिकली वैक्सीनेशन के रूप में दी जाती है ताकि वो एंटीबॉडी का रिएक्शन दे सके।
तो फिर ये कैसे पॉसिबल है कि जो ये लोग मार्केट कर रहे हैं, एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं इन हेल्दी, अ, न्यूट्रिशियस फूड को immunity बूस्टर कह के, जबकि ऐसा कुछ होता नहीं। अब इस टॉपिक को डिस्कस करते हैं। अगर आपको मुझसे कनेक्ट करना है तो ये सबसे आसान तरीका ये टेलीग्राम चैनल है। ऑल्सो आपके पसंद के सोशल मीडिया पर मैं अवेलेबल हूं, आपको बस मेरा नाम सर्च करने की जरूरत है। You can join me over there for a conversation. अब पिछले एक महीने में जो सरसों का तेल है उसका प्राइस बारह सौ रुपए क्विंटल से बढ़कर सोलह सौ रुपए हो गया, यानी एक सौ बीस रुपए किलो का था, अब एक सौ साठ रुपए किलो का आता है एक महीने के अंदर। बारह अप्रैल से बारह महीने के, बारह मई, एक महीने के अंदर आप प्राइस का इंप्रूवमेंट देखिए। दिल्ली के अंदर देखें तो जो नींबू है वो पैंतीस किलो के जो हुआ करते थे, एक महीने के अंदर अंदर सौ किलो के हो गए हैं। You understand the jump of the price, आखिर ऐसा हुआ क्यों है? स्पेसिफिकली ड्यू टू दैट, क्योंकि व्हाट्सएप, फेसबुक पे और कई जगहों पर कुछ जो क्वैक्स जिसे कहा जाता है या फिर जो ऐसी, अ, नुस्खे होते हैं जो घर पर बताए जाते हैं लेकिन उनकी कोई टेस्टिंग नहीं होती, उनके पीछे कोई एविडेंस बेस नहीं होता है, उनके बेसिस पर कोविड नाइनटीन को प्रिवेंट कैसे किया जाए, उसमें Mustard Oil यानी जो सरसों का तेल है और उसके साथ साथ नींबू जैसी जो थेरेपीज है, लेमन थेरेपी जो है, उनको बता के बढ़ावा दिया गया है। And these things are leading to increase of the price, जहां पे तीस परसेंट यानी बारह हजार से लेकर सोलह हजार रुपए क्विंटल का। काफी सारे से पॉपुलर सोशल मीडिया पोस्ट हैं जो कि लेमन थेरेपी को प्रपो-, प्रमोट कर रहे हैं कि भाई नाक के अंदर दो नींबू के बूंद डाल लीजिए जिससे आपकी immunity बूस्ट होगी और ऑक्सीजन सैचुरेशन लेवल भी बढ़ जाएगा। सेम चीज आंवले के बारे में भी कहा जाता है। अब आंवला बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट सोर्स होता है बॉडी के अंदर vitamin c का। हावेवर vitamin c बॉडी में बहुत सारा भर लेने की वजह से यह नहीं होता कि immunity बूस्ट हो जाती है। Indeed more importantly vitamin C एक वाटर सॉल्यूबल विटामिन है, यानी कि कहने का मतलब है कि अगर वो बॉडी के अंदर ज्यादा ले लिया जाता है तो पानी के अंदर धुल के वो यूरिन से निकल जाता है। ऐसा नहीं है कि उसको बॉडी के अंदर बहुत ज्यादा भर लेंगे कि एक दिन मैंने छह आंवला खा लिए और अगले छह महीने तक नहीं खाए तो उस छह दिन में मेरी immunity बूस्ट हो जाएगी। नहीं, वो जितना भी मैं एक्स्ट्रा खाऊंगा वो सबका सब वाटर सॉल्यूबल होके बॉडी से एक्सक्रीट हो जाएगा। कमोडिटी मार्केट्स यानी कि नींबू, सरसों तेल, आंवला, जो फल फ्रूट, फल फ्रूट है, इनके मार्केट्स ऑब्वियसली फायदा उठा रहे हैं इस चीज का, जो भी ये हाफ बेक्ड फैक्ट्स होते हैं, अनसाइंटिफिक इंफॉर्मेशन होता है। आप कंफ्यूजन देखिए होती क्यों है। नींबू has a very freshness attached to it. जैसे ही हम उसके बारे में सोचते हैं ना, बॉडी के अंदर थोड़ी सी तरोताजा सी महसूस होती है। उसको गर्मी में पीते हैं तो एक अच्छी सी फील महसूस होती है। That good feeling is now being associated with health, जो कि है, लेकिन उसका डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। इवन दो इट सीम्स कि नींबू तो एक अच्छी चीज है तो उसको खाने से तो बेसिकली बहुत सारे फायदे होते होंगे, लेकिन उसको एकदम इमीडिएटली बीमारी की तरह, दवाई की तरह यूज करने का आज तक कभी कोई फायदा हुआ नहीं है। The prices of the commodities popular and with misinformation providers have at least doubled over months. कुछ लोग इसमें एक्सपोनेंशियल इन्फ्लेशन भी देख रहे हैं। इंडीड जो भी फूड है vitamin c वाले, उसके पैसे बढ़ते जा रहे हैं।
अब देखिए, ये जितने भी मिस इन्फॉर्मेशन है, ये बेसिकली जो व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर जो वायरल मैसेजेस होते हैं उसके द्वारा फैलाए जाते हैं। ये क्विक फिक्स थेरेपीज, याद रखिए, क्विक फिक्स, क्विक फिक्स का मतलब यही है कि बस नींबू डाल लो आप, immune थेरेपी बढ़ जाएगी, immune बूस्ट हो जाएगा, बॉडी का ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाएगा। अब एक बार पिछले ही महीने बाबा रामदेव जी ने कहा कि if one applies mustard oil through the nostril, तो जो नोवेल coronavirus है जो कि नाक में पाया जाता है क्योंकि वो एक ब्रीदिंग डिजीज है, लंग्स को इफेक्ट करता है, तो वो सरसों तेल ले जाकर उसको पेट में ले जाएगा, पेट में हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है और वहां पर सरसों का तेल बेसिकली, सॉरी, वो जो coronavirus है उस एसिड में जाकर खत्म हो जाएगा। However, this is an absolutely sham and fake news. ये बिल्कुल ही अनसाइंटिफिक और फेक न्यूज है। ऐसा कुछ भी नहीं होता है बॉडी के अंदर कि बॉडी में नाक से सरसों का तेल डाल लो तो वो coronavirus को घसीट कर बेसिकली पेट में ले जाएगा और हाइड्रोक्लोरिक एसिड के द्वारा मर जाएगा। इंडीड साइंस को पता है कि इस समय ऐसी कोई टेस्टिंग भी नहीं हुई है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड बॉडी के अंदर, स्टमक के अंदर प्रेजेंट होता है। इसका यह मतलब नहीं है कि वो बेसिकली coronavirus को न्यूट्रलाइज कर भी सकता है या नहीं कर सकता है। With the rampant failure of the health care, ऐसा हो क्यों रहा है? Health care has failed in last six months और लास्ट वन ईयर। Health care के ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर आ गया था because the number of the cases increase so much कि बेसिकली health केयर उनको मैनेज नहीं कर पाया। उसकी वजह से द ऑनगोइंग सेकेंड वेव की वजह से consumers are increasingly trying to find home remedies to save themselves from this deadly disease. अब उनको होम रेमेडीज ढूंढने की कोशिश करनी पड़ रही है। रूरल एरियाज में लोग इसके पीछे इसलिए भाग रहे हैं क्योंकि वो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं health फैसिलिटीज। जो दवाइयां हैं जो कोरोना के लिए रिकमेंडेड हैं वो बहुत सारी महंगी दवाइयां हैं। उसके बाद जो प्रोटेक्शन लेनी होती है जैसे कि मास्क पहनना है, सैनिटाइजर यूज करना है, इसकी भी जो बाइंग कैपेसिटी होती है वो रूरल में बहुत अच्छी तरह से नहीं होती है। So these so called lemon juice remedy is being promoted by the quacks because it is easy for people to practice and cheaper than going to a private doctor. However they are false, वो कंप्लीटली फॉल्स होप देती हैं। इससे एक्चुअली में कोरोना को बढ़ने में मदद मिल रही है। The demand for the mustard oil, सरसों के तेल की डिमांड 20% बढ़ गई है, ये सोच सोच कर कि ये इससे immunity बूस्ट होती है। The mustard of a standard quality is being sold as 6500 to 7200 rupees kilo. 100 से 160 रुपए राजस्थान में, मुंबई में 160 रुपए किलो हो गया, राजस्थान में 100 रुपए किलो हो गया। ये हुआ करता था 60 रुपए किलो का। तेल के पेट, तेल पेट्रोल के जो ऑयल के जो प्राइसेस हैं वो 100 रुपीस पर लीटर पर पहुंचे हैं। सरसों का तेल 200 रुपए लीटर पर पहुंचने को हो गया है, solely on basis of these fake viral messages on WhatsApp and Facebook. Experts opinion करते हैं कि माना जो कमोडिटीज मार्केट है वो बेनिफिट कर रही है, हावेवर ये जो फूड आइटम्स और जो सप्लीमेंट्स हैं इनके नुकसान ज्यादा हैं, फायदे कम है। ये सोचते हैं कि immunity एक दिन में या एक वीक में या इवन एक महीने में डेवलप होती ही नहीं है कभी भी। अगर आपकी बॉडी के अंदर इंफेक्शन चला गया है coronavirus का और आप उससे रिकवर हो चुके हैं, देन डेफिनेटली आपकी बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज हैं और जो कि 15 दिन के अंदर ही बनी है। However by eating a nutritious food अगर किसी को लगता है कि उनकी immunity बूस्ट हो जाएगी या immunity इंप्रूव हो जाएगी तो वो 100% गलत है। immunity इस प्रकार से काम नहीं करती है। ये सब आप लोगों ने और हमने बेसिक साइंस और बेसिक बायोलॉजी में पढ़ा है। And immunity booster is a wrong word, it's a misnomer. There is nothing like immunity booster, can be taken under medical supervision only, and excess of anything is toxic. अगर नींबू ज्यादा खा लोगे तो वो भी नुकसान ही करेगा, चाहे वो सेहत के लिए अच्छा हो या ना हो। Mustard Oil, लेमन्स के भी प्राइस इन्फ्लेशन हो गए हैं, पैंतीस रुपए का बढ़ के सौ रुपए एक महीने के अंदर अंदर विदाउट द शॉर्टेज। अगर सप्लाई कम हो जाए तो बेसिकली प्राइस बढ़ते हैं, परंतु ऐसा नहीं हुआ है। ये सिर्फ और सिर्फ लोगों के डर की वजह से कि नींबू खरीद के हम अपने आप को कोरोना से बचा ले। लेमन्स पिछले साल ना बीस रुपए किलो को हुआ करते थे और वही चीज अब सौ रुपए किलो की हो गई। यानी इस सर, इस गर्मियों में जब भी नींबू पानी की जरूरत पड़ेगी तो जो वो ट्रीमेंडसली एक्सपेंसिव नींबू पानी बनेगा, you know कि आप उसको किसके लिए ब्लेम कर सकते हैं, किसको इसके लिए ब्लेम किया जा सकता है। People have been buying fruits rich in vitamin C to boost their immunity and keep the virus away. अब जितने भी लोग ये बोल रहे हैं इनका कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं है, ठीक है। These practices like mustard oil, lemon drop therapies do more harm than good. Even the consumption of vitamin C of rich fruits help only to maintain the immune system. It does not have any proven antiviral properties. वो चीज बहुत अच्छी है, नींबू, आंवला, vitamin c, न्यूट्रिशियस फूड खाना, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खाना, इससे health बनी रहती है। और जो जनरली इन लोगों को, जिन लोगों की डाइट एक बैलेंस डाइट होती है, they are generally more healthy than the people जो कि जंक फूड खाते हैं। हावेवर उसके बावजूद भी इसका एंटीवायरल, ऐसा कोई वायरस से कोई लेना देना नहीं है और ना ही किसी स्पेसिफिक immunity से लेना देना है। इंडीड अगर आप बहुत दिनों से कंप्लीटली बहुत ही ज्यादा प्योर हेल्दी और न्यूट्रिशियस फूड खा रहे हैं तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि आप बहुत जल्दी इन्फेक्ट हो सकते हैं किसी भी और चीज से, जनरली अगर देखा जाएगा तो। और उसके साथ साथ नारियल, अब ये नारियल जो पी के जो तरोताजानेस महसूस होती है वही चीज एसोसिएटेड है कि ये पिएंगे तो बेसिकली बच जाएंगे, बट दे आर नॉट दवाइयां, ये फूड हैं, हेल्दी फूड्स हैं। ये difference between the healthy foods and immunity and the medicine need to be understand by the people. नारियल भी चालीस रुपए से बढ़कर सौ सौ रुपए के किलो, ये चालीस रुपए के महंगे हुआ करते थे just between April and May. This reflect the jump in the wholesale prices. Kiwis, strawberries, ये वैसे ही एग्जॉटिक फ्रूट्स माने जाते हैं, इनके प्राइस हाई रहते हैं। साथ में जस्ट बिकॉज की डिमांड बढ़ गई वायरल प्रोसीजर्स की वजह से, they have registered a massive spike in prices owing to the surging demand after the second wave of COVID-19. अब जो ये कमोडिटीज मार्केट में जो आग लगी है उससे ज्यादा प्रॉब्लम एक्चुअली में ये है कि जो ये मैजिक रेमेडीज हैं ये नुकसान ज्यादा करती है। याद रखिए कि अगर आपको ये लगता है, आपके किसी जानने वाले को लगता है कि नींबू की वजह से नींबू की वजह से कोरोना से बचा जा सकता है, तो वो दूसरे प्रिकॉशंस लेना छोड़ देगा, यानी कि वो उस समय coronavirus का कैरियर भी होगा and then he can actually be a super spreader also, because वो उसको लग रहा है कि कोई जादू ऐसी शक्ति पाली गई है कि अब तो कोरोना होना ही नहीं है, उसने तो नाक में सरसों का तेल डाल लिया। The people who practice these therapies not only harbor the virus but also spread it to the unsuspecting people. These therapies are not backed by any clinical or scientific evidence. Hearsay remedies, जो ये दादी के नुस्खों के ऊपर बेस्ड होती हैं, have never done any good to anyone, but pandemic के समय में ये एक्चुअली में गुड तो छोड़ो, ये हार्म कर दे, हार्म करना स्टार्ट कर देती है। इन जनरल अगर आप अच्छा फूड खाते हैं, न्यूट्रिशियस फूड खाते हैं, so that is a good for your health और इसका कोई हार्म नहीं है। और अगर इसको एक नॉर्मल समय में कोई यूज भी कर रहा हो ये सोच के कि कोई किसी प्रकार का फायदा हो रहा है, देन ठीक है, और to everyone, good for everyone, इसका कोई नुकसान नहीं होगा। परंतु पैंडमिक के टाइम में यही प्रॉब्लम, एक तो सबसे पहले जो एग्री कमोडिटीज मार्केट है उसके अंदर प्राइसेस को सोर करा रही है artificially, and then it is also creating an artificial barrier in controlling the COVID. Not many people seem to believe in this truism, so the prices of everyday prices continue to fluctuate. You can do more harm than good if you try to self-medicate your way out of an attack of COVID-19. जब COVID-19 होता है या उससे बचने के लिए कोई सेल्फ मेडिकेशन करने की कोशिश करेंगे तो ज्यादा नुकसान होने की संभावना है। अब ये होता क्यों है, ये बात समझ के रखिए। Try to understand why it is difficult. Coronavirus is new, इसको नोवल कहा जाता है, नोवल coronavirus की मतलब नया है, बिल्कुल एकदम एक ही साल पुराना है। तो इसके बारे में जो साइंस के पास इंफॉर्मेशन है वो कम है। Science is an evidence based subject, right? Evidence based पे कि वो सर्च करते हैं, जो एविडेंस होता है उसके बेसिस पर काम चलता है, राइट? एक साल के अंदर एक बीमारी के बारे में कंप्लीट एविडेंस इकट्ठा करना मुश्किल होता है, right? It takes a lot of, it, it takes a whole decade to understand a disease. They are complex things to happen. और जो अननोन होता है उससे लोग बहुत जल्दी डर जाते हैं। जस्ट बिकॉज साइंस के पास इस समय कंप्लीट आंसर्स नहीं है coronavirus के, पीपल थिंक कि जो ये जादू या मैजिकल रेमेडीज जो होती हैं, और क्योंकि इनको कनेक्ट किससे किया जाता है, इनको कनेक्ट किया जाता है ऐसे शब्दों से जिनकी कल्चर के अंदर बड़ी रिस्पेक्ट होती है, आयुर्वेद से, नेचुरोपैथी से, से। तो जो ये क्योर है नींबू पानी का या सरसों के तेल का, they are not recommended by Ayurveda, क्योंकि आयुर्वेद स्पेसिफिकली स्पीकिंग दो से ढाई हजार साल पुराना जो विज्ञान है आयुर्वेद का, उसने coronavirus को कभी फेस ही नहीं किया था। coronavirus तो एक ही साल पहले आया है। तो आयुर्वेद में अगर coronavirus ने कभी फेस ही नहीं किया है तो उसके पास उसका कोई क्योर नहीं है। तो फिर भी उसके बावजूद भी ये रेमेडीज प्रमोट ऐसे की जाती हैं कि जैसे आयुर्वेद के द्वारा ये रिकमेंडेड है। However that is not the case. Just because कि lemon is connected to Ayurveda does not mean कि lemon is a remedy of the coronavirus. Everybody needs to under, understand this, वरना जो ये coronavirus का पैंडेमिक है ये बढ़ता ही रहेगा इसी मिस इन्फॉर्मेशन के द्वारा, और सोसाइटी भी थोड़ी और अनसाइंटिफिक होती जाएगी। इन्हीं हियर से मेडिकल पे जो डिपेंड रहेंगे उनकी जान को और ज्यादा खतरा होगा। इस क्लास की पीडीएफ को आप इस टेलीग्राम चैनल पर एक्सेस कीजिएगा। We will continue the discussion over social media regarding the why Ayurveda is a pseudo science and why these hearsays, जो ये हियर से मैजिकल रेमेडीज होती हैं, ये क्यों नुकसान ज्यादा करती हैं, फायदे कम करती हैं। I will see you in the next class.